दिल्ली में आरटीवी बसों के कई मुद्दे लटके पड़े हैं। आरटीवी बसों के चालक व मालिक लॉकडाउन के बाद से ही सरकार से राहत की उम्मीद लगाए बैठे हैं, लेकिन सरकार ने आरटीवी के बहुत से आवश्यक मुद्दों को दूध की मक्खी की तरह निकालकर साइड कर दिया। स्थिति ये रही कि आरटीवी बसों के ऑपरेटरों की स्थिति दिन ब दिन खराब होती चली गई और उनका सरकार और Transport डिपार्टमेंट से विश्वास उठता चला गया और राहत की उम्मीद भी कम होती चली गई। लेकिन आज की खबर में हम आपको बताएंगे कि आरटीवी बस चालकों व मालिकों के लिए शुभ संकेत आ रहे हैं, यानी अब ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि दिल्ली में आरटीवी बसों को टैक्स, स्टैंड फीस व किलोमीटर स्कीम के तहत कोई जवाब Transport डिपार्टमेंट की तरफ से मिल सकता है। दरअसल transport operator labour and welfare association TOLWA के अध्यक्ष संजय बाटला ने Transport डिपार्टमेंट में उच्च अधिकारियों से आरटीवी के वर्तमान व महत्वपूर्ण मुद्दों पर बैठक की। बैठक में लॉकडाउन के दौरान करीब दो महीनों तक खड़ी आरटीवी बसों का पूरा टैक्स माफ करने व इसके बाद में 11 सीट की परमिशन मिलने के बाद सिर्फ 11 सीटिंग कैपेसिटी के मुताबिक Transport डिपार्टमेंट के द्वारा टैक्स वसूलने की बात रखी गई, जो नियमों के मुताबिक उचित भी है। वहीं दूसरे मुद्दे यानी स्टैंड फीस पर भी TOLWA ने आरटीवी बसों को पूर्ण राहत या माफ करने की बात उठाई, जिससे आरटीवी बसों के ऑपरेटर को राहत मिल सके। वहीं तीसरे मुद्दा यानी आरटीवी बसों को किलोमीटर स्कीम के तहत चलवाने की बात भी डिपार्टमेंट व सरकार के सामने रखी गई। बैठक के बारे में बाटला ने जानकारी देते हुए कहा कि आरटीवी के तीन मुद्दों में से दो पर विभाग ने पॉजिटिव रिस्पांस दिया है, जिसे हम जल्द पूरा करवाने का प्रयास कर रहे हैं। वहीं तीसरा मुद्दा यानी किलोमीटर स्कीम के तहत आरटीवी बसों को चलवाने के विषय में डिपार्टमेंट अभी भी कश्मकश में है, यानी अभी इस पर मामला साफ नहीं है, लेकिन हमारा प्रयास अभी भी जारी है। कुल मिलाकर दिल्ली के आरटीवी ऑपरेटरों के लिए जल्द कोई खुशखबरी आ सकती है। अब देखना यह होगा कि इसमें कितना वक्त डिपार्टमेंट लेता है। News Transport Vishesh रिपोर्ट, दिल्ली।